Good afternoon students. Motivations के बाद हमारा जो अगला टॉपिक है individual and social culture differences in cognition की बात करें। इस संज्ञान में व्यक्तिगत तथा सामाजिक सांस्कृतिक भिन्नताएँ, इसमें व्यक्तियों की विभिन्नताओं की बात की गई है कि हर एक व्यक्ति में अलग अलग भिन्नताएँ पाई जाती हैं। देखने में आ, सब एक तरह लगते हैं, लेकिन जो उनकी सोचने की शक्ति है, आ, सीखने की शक्ति है, इन सब में डिफरेंसेस पाई गई हैं। कोई भी दो व्यक्ति एक जैसे नहीं होते और प्रत्येक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से किसी ना किसी रूप में ज़रूर भिन्न होता है। शक्लें देखने में तो बेटा सबकी अलग अलग दिखती है ना, सबकी अलग अलग है। सेम एज के जो मान लो हम अगर सेम एज की बात करें कि मैं सतारह की हूँ, आप भी सतारह के हो, तो देखने में हम अलग अलग हैं, लेकिन हमारी सोच भी अलग अलग होगी, हमारा करने का तरीका, कोई काम करने का तरीका भी वो अलग अलग होगा। अब चाहे वो शारीरिक क्षेत्र की बात करें, चाहे वो हम बौद्धिक क्षेत्र की बात करें, समृद्धि के क्षेत्र की बात करें या विचार की बात करें, इन सब में डिफरेंसेस ज़रूर पाई जाती हैं। और इस प्रकार प्रत्येक व्यक्ति के जो व्यक्तित्व में पाई जाने वाली इन्हीं विभिन्नताओं को व्यक्तिगत विभिन्नता का नाम दिया गया है। ठीक है, अब नेचर ऑफ इंडिविजुअल डिफरेंसेस की अगर हम बात करें तो इनको इनको विशेष समूहों में बांटा गया है। पहला उन्होंने लिया है वेरिएबिलिटी एंड नॉर्मेलिटी की बात करें तो विचलनशीलता और प्रसामान्यता की बात। तो व्यक्ति के किसी भी गुण और लक्षण की दृष्टि से अगर देखा जाए तो किसी भी समूह के जो व्यक्ति होते हैं वो एक दूसरे से भिन्न होते हैं। दूसरे शब्दों में किसी भी लक्षण और योग्यता का विकास जो है सभी व्यक्तियों में समान नहीं होता है। ठीक है, वो एक जैसे नहीं होंगे, योग्यताओं का विकास भी एक जैसा नहीं होगा, चाहे हम सेम एज के हैं, चाहे हम हमारी आ, हम यंग हैं सब, लेकिन हमारी दोनों की सोचने की शक्ति अलग होगी, कार्य करने की शक्ति, योग्यता जो होगी वो अलग होगी। कहते हैं ना पांचों उंगलियां एक जैसी नहीं होती हैं, और वैसा ही इंसान में भी सेम देखने में चाहे एक जैसे हों, बट उनकी जो योग्यता और समझने की शक्ति वो अलग अलग होती है। अब इसमें अरस्तु ने मानसिक और शारीरिक शक्तियों का विचलनशील होती हैं बोला है, और एक ही आयु के जो, एक ही एज के जो लोग होते हैं वो डिफरेंस डिफरेंट डिफरेंट व्यक्तियों में भी इनका विकास जो होता है वो भिन्न भिन्न होता है। चाहे सेम एज के हों, मतलब यह है कि एक ही आयु के जो लोग होते हैं उनमें जो पृथक पृथक व्यक्तियों में भी इनका जो विकास है वो अलग अलग ही होता है।
नेक्स्ट अगर डिफरेंटेड रेट ऑफ ग्रोथ और लर्निंग की बात करें कि अभिवृद्धि अधिगम की भिन्न गति क्या होती है। अभिवृद्धि का विकास सभी व्यक्तियों में ना तो एक साथ अर्थात एक ही वय में आरंभ होता है, ना ही इनकी गति समान होती है। अब एक जैसी नहीं ना होएगी, अगर बच्चा न्यू बॉर्न बेबी है और कोई दो साल का बच्चा है तो न्यू बॉर्न बेबी की है नहीं कि ग्रो इतना जल्दी जो ले बन जाएगी दो साल तक के बच्चे की, उनको टाइम लगेगा, वो नेचर के हिसाब से है, ठीक है। किन्हीं व्यक्तियों के विकास की गति बहुत तेज होती है, कईयों की बहुत कम होती है, ठीक है। और ये सब वातावरणीय और जैविकीय कारणों से अनेक व्यक्तियों के विकास की जो गति होती है बहुत धीमी होती है। अपनी ही आयु के जो बच्चों की तुलना में वह बहुत छोटे लगते हैं। कई बार ऐसा होता है ना, अगर सेम एज के हैं बट कई बार बाय फेस बाय नेचर कई लोग छोटे होते हुए भी इतनी बड़ी बड़ी बातें कर लेते हैं, वो उनकी सोच है, ठीक है। वो चाहे एज के हिसाब से हो, वो अपनी एज से थोड़े बड़े लगते हैं। जो अगर जिनकी सोचने की शक्ति कुछ ऐसा हो, उनकी योग्यताएँ थोड़ी कम हो, तो वो अपनी एज से थोड़े कम लगते हैं। नेक्स्ट इंटर रिलेशनशिप की अगर हम बात करें तो इसमें उन्होंने व्यक्ति के लक्षणों का जो परस्पर घनिष्ठ संबंध होता है, अगर एक दूसरे में इसकी की जो संबंध होता है वो संयुक्त होते हैं। एक ही लक्षण के क्षेत्र के अगर अंतर करें तो दूसरे पर निश्चित रूप से प्रभाव डालते हैं। फॉर एग्जाम्पल बताती हूँ, उदाहरण के तौर पर बालक की धारणा कक्षा के साथी से अगर की जाए, ठीक है, अगर एक फर्स्ट आता है, फर्स्ट आने की बात भी नहीं है, अगर 95% आते हैं दूसरे बच्चे के 94 या 92% आते हैं, तब भी उसमें उसकी हीन भावना होती है, उसको ये रहता है कि मैंने क्लास में फर्स्ट आना है, मेरा जो लेवल है मैं सेकंड लेवल नहीं, वो हीन भावना हर एक बच्चा रखता है, ठीक है। उसकी जो रुचि उपलब्ध क्रियाकलाप होते हैं, उसके व्यक्तित्व होता है, उसकी बौद्धिकता और उसके शारीरिक दिशाओं को भी प्रभावित करते हैं। अब परिवर्तन एक दूसरे के साथ अंतरक्रिया का जो गुण और योग्यताएँ होती हैं वो संपूर्ण रूप से असंतुलित उसको बना देती है। नेक्स्ट अगर हम बात करें influence of hereditary and environmental factor की, हेरिडिटी सॉरी, ठीक है, हेरिडिटी की अगर हम बात करें तो व्यक्तियों के जो कुछ गुण होते हैं वो उद्गम वंश अनु, अनुक्रम के अनुसार होते हैं, यानी ठीक है, कुछ वातावरणीय प्रभावों के फल होते हैं, ठीक है, कुछ हेरिडिटरी होती है ना, कई लोगों में आ, मान लो अगर फैमिली में ये चीज़ चल रही है तो वो आगे से यानी कि पीढ़ी दर पीढ़ी वही चीज़ चलती रहती है। वो उनके ऊपर कुछ वंश अनुक्रम के अनुसार होता है, कुछ उनका वातावरणीय प्रभाव पड़ता है। कुछ शक्तियों पर जो वंश अनुक्रम है, परि जो परिवेश है, दोनों का समान अथवा संयुक्त प्रभाव डालता है। मान लो कि अगर किसी को स्वास्थ्य, शारीरिक गठन, अनुभव जो पारिवारिक संबंध होते हैं, विद्यालय की प्राकृतिक तथा बालकों को मिलने वाली शिक्षा जो होती है वो पूरी तरह व्यक्ति के लक्षणों की भिन्नता को ज़रूर प्रभावित करती है। ठीक है, मान लो कि ये कहते होते हैं कि अगर डॉक्टर्स हैं तो डॉक्टर्स के बच्चे डॉक्टर ही बनते हैं, एडवोकेट के बच्चे एडवोकेट ही बनते हैं डे बाय डे। अगर बिजनेसमैन है तो वो बिजनेसमैन, ज़रूरी नहीं होता बेटा। अब डॉक्टर के बच्चे इंजीनियर भी करते हैं। अब आप पेरेंट्स उनके ऊपर वो दबाव नहीं डाल सकते। अगर उसके अंदर उस चीज़ की योग्यता नहीं होगी तो वो नहीं बनेगा। उसकी अगर सोचने की शक्ति कुछ और होगी तो उसकी जो कार्य करने का वो तो डॉक्टर बनने के लिए नहीं होगी, वो किसी और कार्य करने के लिए होगी। ठीक है, क्योंकि उस हर एक इंसान में जो होती है वो वातावरणीय डिफरेंसेस पाए जाते हैं। अब हम उनके क्षेत्र की अगर हम बात करें, scope of form of individual differences की अगर हम बात करें तो इनमें जो विभिन्नताएँ हैं वो व्यक्ति व्यक्तित्व में पाई जाती हैं और व्यक्तित्व के जीवन में कई क्षेत्रों से मिलकर ये बनती हैं। ठीक है, कई कई डिफरेंसेस आते हैं इन, इनके बीच में, ज़रूरी नहीं है शारीरिक भी है, मेंटली भी है, भावात्मक रुचि, व्यक्तित्व, एक लिंग का भी है, समायोजन के भेद है, मोटिवेशन की बात आती है, तो ये सारी चीज़ों की विभिन्नताएँ इसमें पाई जाती हैं। अगर प्राकृतिक इनके क्षेत्रों पर निर्भर होते हैं, इन इन क्षेत्रों को भी हम दूसरे शब्दों में भिन्नता ही कहेंगे। अब फिजिकल डिफरेंसेस की बात करें तो बालक शरीर से गोरे, काले, दुबले, मोटे, अपंग इत्यादि तरह तरह के होते हैं। अब बच्चों की बात करें, हम इंसानों की, इंसान की अगर हम करें तो सब देखने में अलग अलग है। कईयों में पूर्ण पूरी योग्यता होती है, कईयों में डिसेबिलिटी होती है, कईयों में आ, कद की कमी होती है, कई हाइट में बहुत लंबे होते हैं, कई बहुत ही ज़्यादा मोटे होते हैं, कोई ज़्यादा पतले होते हैं। इन सब चीज़ों की डिफरेंसेस पाए जाते हैं। अब मेंटल डिफरेंसेस की बात करें तो इसमें प्रतिभाशाली, सामान्य और मंद बुद्धि के बालक इसमें होते हैं Individual डिफरेंसेस में।
तो प्रतिभाशाली बच्चे होंगे, उनमें जैसे मान लो कि ये सारे बच्चों को बिठाया जाए प्रतिभाशाली, सामान्य, मंद बुद्धि वाले बालक तो उनकी एक्टिविटी से ही सब कुछ बिना बोले पता चल जाएगा कि ये जो बच्चा है, ये मंद बुद्धि है, ये जो बच्चा है इंटेलिजेंट है और इन बच्चे में कोई सामान्य कमी है, ठीक है। इमोशनल डिफरेंसेस की अगर हम बात करें अगर बालक खुश होता है, उनमें चिड़चिड़ापन है, उदास है, सवे सावेग है, प्रधान होते हैं, ये भी बच्चों के डिफरेंसेस में पाए जाते हैं। कई बच्चे बहुत ज़्यादा गुस्सा करते हैं, कई बच्चों को गुस्सा ही नहीं आता है, कोई बहुत ज़्यादा हंसमुख होते हैं, कोई बहुत ज़्यादा मजाकी होते हैं, कोई चिड़चिड़े होते हैं, इन सब में भी डिफरेंसेस पाई जाती है। अब रुचि और दृष्टिकोण के इंटरेस्ट और इंटरेस्ट और एटीट्यूड की बात करें तो इनमें भी विभिन्नता है। बालक की जो रुचि है स्वभाव में भी भिन्नता पाई जाती है। बालक पढ़ने लिखने खेलने कूदने की जो रुचि होती है वो भी अलग अलग होती है। कोई इंटरेस्ट रखता है स्टडी में, कोई इंटरेस्ट रखता है सिंगिंग में, डांसिंग में, प्लेइंग में, इस सब में भी डिफरेंसेस पाए जाएँगे, ठीक है। नेक्स्ट जो है, अगर हम करेक्टर की बात करें तो जो करेक्टर होता है वो परीक्षाओं के माध्यम से बालक के चरित्र का ज्ञान करवाता है। कहने के मतलब यह है कि तभी पता चलता है ना कि बच्चे की कैपेबिलिटी कितनी है, वो कितना पढ़ सकता है, कितना पढ़ता है, कितना वो एवरेज है, इंटेलिजेंट है, कितनी एक्सीलेंट पे आता है, वो सारी उनके चरित्र निर्माण जब वो स्कूल में जाता है तब पता चलता है। और अगर पर्सनैलिटी की बात करें तो बालक में अंतर्मुखी और बाहरीमुखी भेद से उसके व्यक्तित्व में विभिन्नताएं पाई जाती हैं। कहते हैं ना पर्सनैलिटी डेवलपमेंट भी दो तरह का होता है। एक तो वो जब बच्चा मान लो यंग हो जाते हैं तो एक अलग से पर्सनैलिटी शो होती है। एक पर्सनैलिटी तब शो होती है जब बच्चा यंग भी है और एजुकेटेड है और वो पर्सनैलिटी अलग शो होती है, तो वो चीज़ इसमें डिफरेंसेस आएंगी। अगर कल्चर और भौगोलिक विभिन्नता की अगर हम सांस्कृतिक की बात करें तो इसमें अंतर कई प्रकार से होता है, व्यक्तिगत भेद उत्पन्न करता है। मान लो कि अगर एक प्रांत के जो रीति रिवाज और जलवायु है और दूसरे प्रांत के रीति रिवाज और जलवायु से भिन्न होने के कारण उनके व्यवहार आदतों दृष्टिकोण में समानता नहीं पाई जाती, ये तो नेचुरल सी बात है, ठीक है बेटा। इस चीज़ की नेच विभिन्नता नहीं ना पाई जाएगी। अब मान लो हमारे हिमाचल की अगर हम बात करें और पंजाब स्टेट की अगर हम बात करें तो दोनों में ऐसा नहीं है कि आ, आ, अगर हम हमारे हिंदू यहाँ भी हैं, हिंदू वहाँ भी हैं, जो कल्चर कल्चर में डिफरेंसेस आएंगी, खान पान में डिफरेंसेस आएंगी, पहरावे में डिफरेंसेस आएंगे, ठीक है बेटा। हमारा पता चल जाता है कि अगर आ, आ, अगर पंजाब के लोगों को खड़ा किया जाए, हिमाचल के लोगों को, पाकिस्तान ये पाकिस्तान के लोगों को, जम्मू कश्मीर वगैरह, तो इन सब की जो ड्रेसेस सेंस से पता चल जाएगा ये कौन से स्टेट का है, ठीक है। ये इनके सांस्कृतिक और भौगोलिक विभिन्नताएँ इसमें पाई जाती हैं। नेक्स्ट इसमें अगर हम बात करेंगे वो है सेक्स डिफरेंस की। कुछ कार्य करने में स्त्रियाँ आगे होती हैं और कुछ कार्य करने में पुरुष आगे होते हैं। अब उदाहरण के तौर पर अगर देखा जाए, जो स्त्री है घर के काम काज में कुशल होती है, यही होता था ना, उनकी शादी होती थी, लड़की घर संभालती है, आदमी बाहर कमाने जाते हैं, ऐसे सर्कल चलता था। लेकिन अब तो ये हो गया ना कि अब लड़कियाँ घर का काम भी करती हैं, बाहर का भी करती हैं, बच्चों को भी देखती हैं, फैमिली को भी देखती हैं। बट जो पुरुषों में ये चीज़ बहुत रेयर ही पाई जाती है। अगर कई लोग बाहर का काम करते हैं तो वो घर का नहीं करते हैं। तो ऐसे में इन दोनों चीज़ों में डिफरेंसेस पाई जाएँगी। जो पुरुष जो अधिक बल वाले होते हैं वो वो अलग ही तरह का काम करते हैं, कुशल, जिसमें वो अपने आप को जैसे कि मान लो कुश्ती खेलते हैं ना, तो वो उन चीज़ों में बल प्राप्त, इसी को लैंगिक भिन्नता की संज्ञा दी जाती है, ठीक है। नेक्स्ट जो है सीखने की जो डिफरेंसेस है, लर्निंग डिफरेंस। सभी की सीखने की जो गति होती है एक जैसी नहीं होती, हर कार्य को नहीं सीख सकते, ठीक है बेटा। नेक्स्ट जो आएगी हमारा आएगा डिफरेंस लर्निंग की बात करेंगे। सभी को सीखने की गति एक जैसी नहीं होती, हर कार्य को नहीं सीख सकते। अब हर ऐसा कोई कार्य नहीं होता कि हमें हम सीख ही लेंगे, ऐसा नहीं है। हर कहते होते ना, जिसका काम होता है उसको ही साजता है। अब कारपेंटर है, पेंटर है या कोई और है, डॉक्टर ही ले लो, अब डॉक्टर्स की बात ले लो या एडवोकेट की बात ले लो, उनका काम वही कर सकते हैं। ये नहीं है कि हर काम हर कोई बंदा कर सकता है, ठीक है। हर उन सब की अपनी अपनी क्षमता होती है सीखने की, ठीक है। और यदि सीखने में विभिन्नता ना होती तो कोई भी परीक्षा में फेल नहीं होता, ठीक है ना। अगर सब में ये योग्यता होती है कि हम ये या हम डॉक्टरगिरी भी कर लेंगे, हम एडवोकेट भी कर लेंगे, ये भी टेलरिंग का काम भी कर लेंगे, ऐसा भी कर लेंगे, सीख सीखने को तो बहुत कुछ सीख सकते हैं, लेकिन हर एक में ये चीज़ की क्षमता होती है। अब हम डिफरेंस ऑफ एटीट्यूड की बात करें, अभिरुचियों की बात करें, अगर हम किसी अभिरुचि प्रशिक्षण द्वारा व्यक्तियों की परीक्षा करें तो हम ये पता लगा सकते हैं कि किसी भी जो जो बच्चे के अंदर किस तरह की रुचि है, वो परीक्षा के माध्यम से प्रश्नोत्तरी के माध्यम से हम उनके अंदर डिफरेंसेस पता कर सकते हैं। अब किसी क्लर्क में चित्रकला की, पढ़ने में, इंजीनियरिंग में, मेडिकल में आदि, ये सबकी जो रुचियाँ होती हैं वो अलग अलग होती है। चाहे कोई टीचर बनना चाहता है तो उसकी अपनी रुचि है, वो डॉक्टर बनना चाहता है तो वो उसका अपना इंटरेस्ट है, लेकिन हर एक का इंटरेस्ट डिफरेंट डिफरेंट होता है। ठीक है, ये तो थे हमारे scope of form of individual differences की बात कर रहे थे। अगर इसी में हम अगर सोशल कल्चर अप्रोच की बात करें, विगोत्स्की ने संज्ञानात्मक विकास के लिए सामाजिक सांस्कृतिक उपागम का विकास किया था। ठीक है, विगोत्स्की के सिद्धांत में उन्होंने सामाजिक अंतक्रिया के संज्ञान के विकास पर प्रभाव डाला था। वो उसके ऊपर संज्ञान के प्रभाव पर ज़्यादा बल दिया था ना, वो कहते थे कार्य खुद का किया हुआ कार्य, वो उसके ऊपर ज़्यादा बल डालते थे। उसने उन्होंने अर्थ जानने की प्रक्रिया में समुदाय की केंद्रीय भूमिका पर विश्वास किया, यानी कि उन्होंने बोला था कि अगर बच्चों का विकास उनके अधिगम से पहले होना चाहिए, कि उनके डेवलपमेंट से पहले ही उनका थोड़ा सा विकास हो जाना चाहिए। दूसरे शब्दों में उन्होंने बोला था कि सामाजिक अधिगम विकास से पहले उनका विकास हो। उनके अनुसार जो सामाजिक और सांस्कृतिक संदर्भ में उन्होंने संदर्भ की उन्होंने बात की थी, उन्होंने यही बोला था कि बच्चों को सोशल कल्चर सोशल में आने से पहले, समाज में आने से पहले थोड़ा सा उनका थोड़ा जो विकास है, मानसिक विकास, वो हो जाना चाहिए। ठीक है बेटा। उनकी जो नेक्स्ट जो उन्होंने बात की इफ़ेक्ट ऑफ कल्चर की, सांस्कृतिक प्रभाव कैसे पड़ता है उनके ऊपर। इन अगर हम विभिन्नताओं की अगर हम बात करें तो इफ़ेक्ट ऑफ कल्चर, पियाजे की भांति विगोत्स्की ने भी ये बात बोली थी कि जो शिशु होता है उसकी जो मूल सामग्री है, उनका जो बौद्धिक विकास है, उनकी योग्यता के साथ ही पैदा होता है। ठीक है, जो इंटरेस्ट है ना, कहते हैं ना कि जब छोटा बच्चा होता है तो उनके आगे अगर हम पेंसिल या ऐसा कोई दूसरा सामान देखते हैं कि बच्चा कौन सी चीज़ पहले उठाएगा, कि उससे पता चलेगा कि उनको किस चीज़ में इंटरेस्ट है। ठीक है, तो ये चीज़ें अगर पियाजे का जो ध्यान अधिकतर उन्होंने मोटर मोटर रिलैक्स और संवेदन योग्यता यानी कि सेंसरी एटीट्यूड के ऊपर केंद्रित किया था उन्होंने।
एबिलिटी के ऊपर, ठीक है। उन्होंने बोला था कि पियाजे का जो ध्यान था वो अधिकतर संवेदन योग्यताओं के ऊपर ध्यान प्रकट किया था। जब विगोत्स्की ने इन प्राथमिक मानसिक प्रक्रियाओं की चर्चा की, उन्होंने एलिमेंट्री मेंटल फ़ंक्शन की चर्चा की थी, तो उन्होंने ध्यान, प्रत्यक्षीकरण, संवेदना और स्मृति की बात की थी। उन्होंने बोला था कि अगर योग्यताओं में सामाजिक सांस्कृतिक वातावरण में रहकर अंतर्क्रियाओं को परिणाम स्वरूप अधिक प्रभावी मानसिक प्रक्रियाएँ का विकास होता है, यानी कि उनकी हायर मेंटल फ़ंक्शन का उन्होंने उसको नाम दिया था। ध्यान, प्रत्यक्षीकरण, संवेदना, स्मृति के बाद उन्होंने उसको हायर मेंटल फ़ंक्शन का नाम दिया था। फॉर एग्जाम्पल उन्होंने बोला था कि छोटे बच्चों में जो स्मृति जैविक कारक तक ही सीमित होते हैं, जब संस्कृति स्मृति का प्रकार निर्धारित करती है। ठीक है, उन्होंने बोला था कि जो बच्चे जो होते हैं उनकी जो मेमोरी होती है वो जैविक कारकों तक ही सीमित होती है, घर तक ही, खाना पीना, सोना उड़ना, इधर उधर जाना। बट जब बच्चे बड़े हो जाते हैं स्कूल गोइंग, तो वो समाज के कांटेक्ट में आते हैं, तब उनकी जो सांस्कृतिक स्मृति का जो उनके ऊपर निर्धारित होती है। विगोत्स्की ने बौद्धिक अनुकूलन के टूल्स के बारे में चर्चा की थी। उन्होंने बच्चों के प्राथमिक मानसिक प्रक्रियाओं के बारे में बात की कि जो बेसिक मेंटल फ़ंक्शन उनके अधिक प्रभावित डालते हैं, चाहे उनकी स्मृति हो, चाहे उनका मस्तिष्क चित्र हो, यानी कि माइंड मैप हो। ठीक है, यानी कि मेन बात इसमें बेटा ये है कि अगर विगोत्स्की ने बोला था कि पहले बच्चे का डेवलपमेंट यानी कि लर्निंग होगी फिर डेवलपमेंट होगा, पर पियाजे का कहना था कि पहले उनका डेवलपमेंट होता है फिर लर्निंग होती है। ठीक है, पहले लर्निंग हो, लर्निंग होगी तभी बच्चों का डेवलपमेंट होगा ना। तो इन दोनों में ये अंतरक्रियाएँ उन्होंने बताई हैं व्यक्तियों के अंदर जो इन चीज़ों में डिफरेंसेस आती हैं। ठीक है, अब उन्होंने नेक्स्ट जो बात की है स्वज्ञान विकास पर सामाजिक प्रभाव की। अब उन्होंने पियाजे की भांति विगोत्स्की ने भी ये विश्वास करते हैं कि छोटे बच्चे जानने सीखने के लिए उत्सुक होते हैं, इंटरेस्ट लेते हैं ना कि बच्चों को बहुत इंटरेस्ट होता है, ये मम्मा ये कैसा होगा, दीदी ये कैसे होगा, ये इसको कैसे करना है, आप ये पेंटिंग कैसे कर लेते हो, मम्मा आप ये कैसे बना लेते हो। हर छोटे बच्चे के अंदर सीखने की जिज्ञासा ज़रूर होती है। और उन्होंने अपने अधिगम में खोज और विकास पर विकास को सक्रिय शामिल किया था। विगोत्स्की के विकास की जो प्रक्रिया थी वो सामाजिक योगदान पर अधिक बल देती थी और जो पियाजे की खोज थी वो स्वयं पहल पर, वो तो बोलते थे ना टास्क दे दो और बच्चा सीखता है, बट विगोत्स्की का कहना था कि पहले बच्चे को वो थी ना उनकी जेड पी डी थी कि उनका दायरा होता था, फिर स्कैफोल्डिंग थी कि उनको कोई ऐसा जो एम की हो जो जिनको आता हो उनके द्वारा वो सीखते हैं, उनके संपर्क में आकर, ठीक है। तो इन दोनों में डिफरेंसेस पाई गई। विगोत्स्की के अनुसार बालक का जो अधिक महत्वपूर्ण अधिगम होता है वो कुशल ट्यूटर के साथ अंतरक्रिया करता है, यानी कि जो ट्यूटर होता है वो बालक के सम्मुख आदर्श व्यवहार और मॉडल व्यवहार प्रस्तुत करता है, चाहे वो शाब्दिक हो चाहे वो मौखिक हो, ठीक है। अगर, अगर वो होता है ना, हर एक बच्चे का एम होता है कि मैंने इसकी तरह बनना है, उनका कोई रोल मॉडल होता है, तो वैसे ही वो जो रोल मॉडल होता है वो व्यक्ति उस बच्चे के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रभाव डालता है, ठीक है। विगोत्स्की ने अब चाहे ट्यूटर में उनके माता पिता हों, ट्यूटर में उनके टीचर हों या कोई और हो, वो उनके संपर्क में आकर अंतरक्रियाएं करते हैं, ठीक है। विगोत्स्की के सिद्धांत को समझने के लिए उन्होंने दो मुख्य सिद्धांतों को समझना आवश्यक समझा था। एक था हमारा जेडपीडी, दूसरा था मोर नॉलेजेबल अदर्स, ठीक है। नेक्स्ट उन्होंने बात की है बालकों को व्यक्तिगत विभिन्नता के आधार पर शिक्षा कैसे दी जाती है, ठीक है। अब अध्यापक की व्यक्तिगत विभिन्नता के आधार पर बच्चों को शिक्षा देते समय कौन-कौन सी बातों का उनका ध्यान रखना होता था। अब व्यक्तिगत विभिन्नता के आधार पर बालक की शिक्षा का समायोजन एडजस्टमेंट करने की प्रक्रिया अध्यापक की निम्नलिखित बिंदुओं को ध्यान में रख, जो निम्नलिखित बिंदुएँ हैं उनको ध्यान देना बहुत ही आवश्यक होता था। अब उसमें आ, हमने पीछे किया था ना, अगर स्पेशल एजुकेशन की अगर उन्होंने बात की थी, मोटिवेशंस की बात की थी हमने, तो उसमें सबसे पहले होना चाहिए उनका division of class into even group, कक्षा का सम समूह में विभाजन, कि शिक्षा शिक्षण को प्रभावी बनाने के उद्देश्य उद्देश्य से यह आवश्यक है कि कक्षा को लगभग समान बुद्धि क्षमता वाले बालक, सम समूह वाले बालक को विभक्त कर दिया जाए। यानी कि पता होना चाहिए ना एक टीचर को कौन ज़्यादा इंटेलिजेंट है, कौन कम इंटेलिजेंट है, कौन एवरेज पे आता है, कौन बहुत ही वीक आता है। तो उन सब का जो टीचर्स को सबसे पहले कक्षा में सम समूह विभाजन करना चाहिए, यानी कि division of class into even group, ताकि इन इस सम समूह के द्वारा वह नीचे कर लें कि जो मानसिक योग्यता के साथ साथ बालक की जो आयु है वो सामाजिक मनोवृत्ति और संवेगात्मक प्रवृत्ति का भी ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी माना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट उन्होंने कोर्स एडजस्टमेंट की बात की, पाठ्यक्रम समायोजन होना चाहिए, ठीक है ना। अगर हम इसमें स्पेशल है इंक्लूसिव एजुकेशन में उन्होंने सामान्य सामान्य जो बालक होते हैं वो डिसेबिलिटी वाले बालक जो होते हैं उनको एक ही स्कूल में पढ़ने की जो इजाज़त दी है आर आर टी I ने, तो उस उसके तहत जो टीचर जो है इनमें बालकों में व्यक्तिगत विभिन्नता के आधार पर शिक्षा को कैसे डिवाइड करेंगे वो चीज़ इसमें बताई गई है। पहले वो कक्षा का सम समूह में विभाजन करेंगे, बच्चों को ग्रुप ऐसे ग्रुप में बांटेंगे, इंटेलिजेंट, एवरेज, मोर इंटेलिजेंट और वीक स्टूडेंट। फिर उनका जो पाठ्यक्रम होगा वो भी उनके हिसाब से ही होगा, उनकी मानसिक क्षमता और सामर्थ्य के अनुरूप होगा, ठीक है, ताकि प्रत्येक स्तर पर सभी कोटि के छात्रों के लिए प्रयुक्त पाठ्यक्रम की व्यवस्था होनी चाहिए। फिर उन्होंने लिमिट क्लास साइज़ की बात की, कक्षा के आकार को सीमित करना। कक्षा का जो आकार है वो छोटा ही होना चाहिए, जिसमें बुद्धि और सीखने की योग्यता के आधार पर यथासंभव सम समूह का गठन हो सके। कम छात्रों का जो कम स्टूडेंट्स का अर्थ होता है कक्षा में कम शिक्षण का लगभग समान प्रभाव पड़ना। ज़्यादा बच्चे होंगे तो डिस्टर्बेंस ज़्यादा होगी, बच्चों को वैसे इंटरेक्शन नहीं हो पाएगा। तो आकार वो उनके कहने का मतलब है कि अगर बालकों में व्यक्तिगत विभिन्नता के आधार पर जो आकार है कक्षा का वो कम होना चाहिए। इसके अतिरिक्त छोटी कक्षाओं में जो छात्र होते हैं वो व्यक्तिगत रूप से ध्यान दिए जाना संभव होता है, तो उसका हर एक बच्चे के ऊपर टीचर का भी ध्यान जाता है। नेक्स्ट उन्होंने बात की होमवर्क असेसमेंट की। गृह कार्य का निर्धारण कैसे करना चाहिए जो कमज़ोर विद्यार्थियों को अभ्यास द्वारा तेज बनाया जा सकता है। कर कहते हैं बार बार अभ्यास करवाकर उन बच्चों की कमी को दूर किया जा सकता है। कक्षा के सीमित समय पर इन विद्यार्थियों पर विशेष ध्यान दे पाना संभव नहीं होता है, तो ऐसे व्यक्तियों के लिए गृह कार्य निर्धारित किया जाता है। सावधानी के साथ उनकी जांच की जाती है और मंदबुद्धि बालकों को अभ्यास के लिए सरल प्रश्न ही दिए जाते हैं। अब जैसे मान लो बहुत वीक स्टूडेंट है तो हम हमारी जो कोशिश होती है वो यही होती है कि बच्चे को पासिंग मार्क्स तक लाया जाए, तो उनको fill in the blanks, match the column और वन लाइन जो वन वर्ड क्वेश्चन होते हैं उन्हें वो याद करवाई जाती है ताकि वो वहाँ तक पहुँच सकें पहुँच सकें। और तीव्र बुद्धि वाले बालकों को जो गृह कार्य है उनको जटिल और कठिन कार्य देकर उन्हें उनका लाभ उनको पहुँचाया जाता है। नेक्स्ट जो बात की है अटेंशन ऑफ फिजिकल वेरिएशन की, शारीरिक विभिन्नता का ध्यान रखा जाता है। कक्षा में ऐसे बच्चों की ओर विशेष ध्यान देने की आवश्यकता होती है जो किसी भी शारीरिक न्यूनता से ग्रस्त होते हैं। अब टीचर का ये आ, को ऐसा प्रबंध करना होता है जिससे कि उन्हें ज्ञान अर्जन की असुविधा ना हो, उन्हें कक्षा निरीक्षण का अधिकतम लाभ मिले और ऐसे बच्चों को कक्षा में आगे बिठाने का करना चाहिए जिन्हें कम सुनाई देता हो, जिनकी दृष्टि कमज़ोर हो, जिन्हें ब्लैक बोर्ड नहीं देता उनको ऐसे नहीं उनके पीछे बैठा दो और वो बच्चा ना खुद काम करे ना दूसरों को करने दे और डिस्टर्बेंस ज़्यादा हो। तो ऐसे बच्चों के लिए टीचर को पहले ही यानी कि कम सुनाई वाले और कम देखने वाले बच्चों को आगे बिठाना चाहिए ताकि उनकी जो शारीरिक क्षमता की ओर ध्यान दिया जाए। और ऐसे ही जो विद्यार्थी होते हैं वो शारीरिक सामर्थ्य से अधिक होते हैं। निर्बल शरीर वाले बच्चों की छात्रों का कार्य दबाव थोड़ा कम होना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट उन्होंने जेंडर फ्रेंडली एजुकेशन की बात की, लिंग भेद के अनुकूल शिक्षा। अब किशोर अवस्था प्राप्त होने पर बालक बालिकाओं को उनके जीवन के अनुकूल कुछ विशेष प्रकार की कुछ विषयों में विशेष प्रकार की शिक्षा दी जाती है। अब बच्चे जब थोड़ा उस लेवल पे आ जाते हैं तो हर एक टीचर का, हर एक माता पिता का, हर एक का यही होता है कि बच्चे अपने मार्ग से भटके नहीं, तो उनको कुछ विषयों के प्रति थोड़ी जानकारी दी जाती है। बालकों को परिवार का बोझ संभालना होता है, उन्हें इस इस तरह थोड़ा मोटिवेट मोटिवेट करना पड़ता है, उन्हें अपनी योग्यता के अनुरूप व्यावसायिक शिक्षा मिलनी चाहिए। बालिकाओं को घर की देखरेख करनी होती है और जो गृह विज्ञान, शिशु पालन के प्रति उनको उचित शिक्षा दी जाती है, यानी कि उनको उनकी लाइफ से रिलेटेड कुछ मोटिवेट किया जाता है कि ताकि वो आगे बढ़ें, उन्होंने आगे चलकर क्या करना है और कैसे अपनी लाइफ को जीना है, उस चीज़ का उनको थोड़े डिफरेंसेस सिखाए जाते हैं। नेक्स्ट जो उन्होंने बात की है मीनिंग ऑफ individual डिफरेंसेस की, ठीक है बेटा, उसमें उन्होंने वही बात आ जाएगी इसमें औसत समूह और औसत समूह में जो मानसिक और शारीरिक विशेषताओं के संबंध में जो सदस्य होते हैं उनमें विभिन्नताएँ और अंतर अलग-अलग होते हैं। अब दूसरे शब्दों में अगर हम बात करें तो व्यक्तियों में पाई जाने वाली इन्हीं विभिन्नताओं को वो एक दूसरे से अलग करते हैं, एक ही अनुपम व्यक्ति बनाते हैं। इन्हीं विभिन्नताओं का इनको individual डिफरेंसेस का नाम दिया गया है, ठीक है। और योग्यताओं में विभिन्नता को तो बहुत पहले से ही महसूस किया जाता है, ठीक है। अब बच्चा जैसे कि मान लो कि घर में ही है, कि अभी उसकी स्कूलिंग नहीं स्टार्ट हुई है, उसकी जो प्रारंभिक शिक्षा है वो घर से होती है, तो पता चल जाता है कि बच्चे की जो नेचर है, उनकी योग्यता है वो कितनी है, ठीक है। अब नेक्स्ट जो हम बात करें influence of individual differencing upon the work of the teacher, अध्यापक के कार्यों पर कैसे प्रभाव डालता है। अगर मान लो एक अध्यापक को एक ही कक्षा में कई प्रकार के बच्चों को पढ़ाना होता है, ठीक है, अब टीचर के लिए तो सब बच्चे समान होते हैं ना, तो अब उस क्लास में आ, कुछ बच्चे प्रतिभाशाली होते हैं, कुछ औसत होते हैं, कोई पिछड़े हुए बच्चे होते हैं। अब प्रतिभाशाली जो बच्चे होते हैं वो अध्यापक से अधिक ध्यान की आशा रखते हैं। वो तो हर होता है ना कि इंटरेक्शन होता है कि हम जो टीचर है, हम फर्स्ट आए, हमारे मैम ने मेरे को शाबाशी दी या मेरे को ऐसे क्लास मॉनिटर बनाया, ये सारी चीज़ें इसमें आएँगी क्योंकि वो प्रतिभाशाली बच्चा ये सोचता है कि वो मेरी तरफ अपनी प्र, प्रतिभा की स्वीकृति वो चाहता है। उधर जो पिछड़े हुए बच्चे होते हैं वो अधिक ध्यान देने की आवश्यकता होती है। यानी कि कहने का मतलब ये है कि जो बच्चे प्रतिभाशाली होते हैं उन्हें तो ये रहता ही है कि टीचर हमारे ऊपर ध्यान दे, लेकिन टीचर का जो ये मेन जो मोटिव होता है वो ये होता है कि वो वीक स्टूडेंट के ऊपर ज़्यादा ध्यान दे। अगर दोनों ही परिस्थितियों में अध्यापक अधिक ध्यान देता है, जो औसत वाले बच्चे होते हैं उनकी जो संख्या वो कम हो जाती है। वो इंटेलिजेंट बच्चों के ऊपर भी ध्यान दें। अब ऐसा नहीं है कि क्लास में औसत बच्चे हैं और वीक स्टूडेंट हैं उनके ऊपर टीचर ध्यान नहीं देते, इंटेलिजेंट बच्चों पर ही ध्यान देते, तो वो इंटेलिजेंट तो और इंटेलिजेंट हो जाएँगे और जो वीक स्टूडेंट होंगे वो और ज़्यादा वीक हो जाएँगे। तो ऐसे में बच्चों का ये मेन कर्तव्य बनता है कि वो उसे बराबर हिस्सों में यानी कि दोनों तरफ प्रॉपर ध्यान दे। अब प्रश्न ये उठता है कि जो individual डिफरेंसेस की बात है, अध्यापक विद्यार्थियों की क्या और किस प्रकार से सहायता कर सकता है, कैसे जो वीक स्टूडेंट है उनको कैसे हो और जो औसत है, प्रत्येक विद्यार्थी को अध्यापक की सेवाओं का लाभ मिल सके, इसके लिए उन्हें निम्नलिखित जो सहायता प्रदान की जाती है वो है नंबर एक क्लासिफिकेशन की, वर्गीकरण। अब वही वर्गीकरण जैसे हमने पीछे बात की कि अध्यापक कक्षा में विद्यार्थियों को उनकी योग्यता, रुचि और बुद्धि क्षमता के आधार पर वर्गीकृत करें, जिससे वह विद्यार्थियों की योग्यता के आधार पर उनकी अच्छी शिक्षण वातावरण उन्हें प्रदान हो सके। Individual अटेंशन की बात करें, व्यक्तिगत ध्यान की अगर हम बात करें, कक्षा एक ही कक्षा में विभिन्न योग्यता के विद्यार्थी होते हैं। अगर वह प्रतिभाशाली बच्चों पर खास ध्यान नहीं हो देता तो उनकी जो प्रतिभा की स्वीकृति नहीं हो पाती है। अब ऐसा नहीं है बेटा, यही बात आती है कि जो टीचर अगर अगर अधिक प्रतिभाशाली बच्चा है, हाँ जी इसको तो आता ही कर लेगा जी, हमें उन्हें और मोटिवेशन करना, उनकी और उनकी स्वीकृति को और बढ़ावा देना है ताकि वो आगे बढ़ सके। मान लो कि अगर वो थर्ड क्लास में इतना अच्छा है, उसके ऊपर टीचर ने इतना ध्यान नहीं, तो फोर्थ में उसका जो वो एवरेज में पहुँच जाएगा, वो उससे और ज़्यादा वीक हो जाएगा। तो हमें भी उनको साथ लेकर ही चलना है, ठीक है। अध्यापक को एक ही कक्षा में सबकी सभी की ओर ध्यान देना है, चाहे वो प्रतिभाशाली हो, चाहे वो पिछड़े हों, औसत विद्यार्थी हों, उन सब की ओर ध्यान दे ध्यान में रहते हुए उनकी सहायता करनी है। नेक्स्ट जो है करिकुलम, पाठ्यक्रम।
बाल केंद्रित शिक्षा की अगर हम बात करें तो सीखने वालों के लिए जो individual डिफरेंसेस रखे जाते हैं, जैसे कि हमने देखा है कि विद्यार्थियों में विभिन्न प्रकार की विभिन्नताएँ पाई जाती हैं। कुछ विद्यार्थियों की जो रुचि होती है वो साइंस की तरफ होती है, कुछ विद्यार्थियों की जो रुचि होती है वो वाणिज्य की ओर होती है। और इसी प्रकार सह शिक्षक को एजुकेशन वाली संस्थाओं में यह और भी आवश्यक है कि विद्यार्थियों के लिए जो स्कूल हैं उनमें विभिन्न विषय जो होने चाहिए, यानी कि उसमें म्यूज़िक की क्लास भी होनी चाहिए, आर्ट की क्लास भी होनी चाहिए, योगा क्लासेस भी होनी चाहिए, जिसमें यानी कि बच्चे को जिस चीज़ में इंटरेस्ट होगा तो वो बच्चा वो चीज़ को सीख सकता है। ठीक है। नेक्स्ट जो बात की उन्होंने कि अगर विद्यार्थी अपनी योग्यता अभिवृद्धि के अनुसार विषयों का चुनाव कर सकेगा तो उनके जो पाठ्यक्रम होंगे वो उन विद्यार्थियों को विषय चुनने में आसानी होगी। टेंथ के बाद हर एक बच्चे की योग्यता के अनुसार मेडिकल, नॉन मेडिकल, कई बच्चे इसमें आर्ट में जाते हैं, आर्ट डिप्लोमे करते हैं, कोर्सेज करते हैं, कोई कंप्यूटर में जाता है, कोई डांस क्लासेस में जाता है, कोई इसमें क्या कहते हैं जो हमारी नाटक रंगमंच होते हैं उसमें जाते हैं। तो इन ये सब बच्चों की योग्यता के अनुसार उनको इंटेंशन दिया जा सकता है। अब मेथड ऑफ टीचिंग की बात करें, पढ़ाने की विधियाँ जो है सभी विद्यार्थियों के लिए जो पाठ्य विधि का ऐसी होनी चाहिए जिसका वो लाभ उठा सके। दूसरे शब्दों में सभी विधियाँ सब विद्यार्थियों के अनुकूल नहीं होती हैं। अध्यापक को चाहिए कि यह विधि का चुनाव व्यक्तिगत विभिन्नताओं को ध्यान में रखते हुए करें, ताकि सभी बच्चे विद्यार्थियों की जो विद्यार्थी हैं इन सब चीज़ों का लाभ उठा सकें। नेक्स्ट जो है एडजस्टमेंट प्रॉब्लम्स की, समायोजन संबंधी समस्या। इन विभिन्नताओं के कारण कई बार विद्यार्थी जो होते हैं स्टूडेंट क्लास में का जो एटमॉस्फेयर होता है अपने आप को वो समायोजित नहीं कर पाते हैं, एडजस्टमेंट नहीं कर पाते। किसी भी पाठ्यक्रम को कठिन तभी लगता है जब किसी की समय सारणी अनुकूल नहीं लगती होती है। दूसरे कुछ विद्यार्थी अपने सहपाठियों के साथ मिलजुल कर नहीं रह सकते हैं, नहीं बनती है, हर दूसरे से हर एक के नेचर में डिफरेंसेस होती है। ठीक है बेटा, इसलिए उस समय अध्यापक को चाहिए कि विद्यार्थियों के विभिन्न समस्याओं को समझकर उनके समायोजन के लिए एक शैक्षिक वातावरण उत्पन्न करें, ताकि सभी बच्चे मिलजुल कर काम करें, सब बच्चे प्यार से एक दूसरे से रहें और सहपाठियों के साथ मिलकर अपने जो क्लास में स्टूडेंट्स हैं सबके साथ प्यार से समायोजन बना के रखें। और अध्यापक की जैसे अगर क्लास में कक्षा में अध्यापक ना भी हों तब भी उनके अंदर जो समायोजन की जो प्रॉब्लम है वो नहीं होनी चाहिए, ठीक है? अब child centred education in the regular classroom, नियमित कक्षा कक्ष में बाल केंद्रित शिक्षा। अब इसमें टीचर का प्रमुख कार्य ये है कि अपने स्टूडेंट्स की संभावनाओं और सीमाओं को वो जाने। अध्यापक अपनी पीठ योजना औसत विद्यार्थियों के लिए तैयार करेगा, क्योंकि कक्षा में उनकी संख्या सबसे अधिक होती है। फिर भी अगर अध्यापक समझ सकें कहाँ पर किस प्रकरण की व्याख्या करनी है और किसके साथ प्रतिभाशाली बच्चों को श्रेष्ठ बुद्धि को भी स्वीकृति देनी है, यानी कि अगर इसमें अगर चाइल्ड सेंटर्ड की बाल केंद्रित शिक्षा की बात करें जो रेगुलर क्लासेस होती हैं, तो उसमें टीचर को चाहिए कि अगर जो औसत वाले बच्चे हैं उनको इंटेलिजेंस के साथ बिठाया जा सकता है, जो वीक स्टूडेंट है उनको औसत, यानी कि अगर वो उनको ऐसा एटमॉस्फेयर दिया जाए तो उससे क्या होगा, जो कम जो कमज़ोर विद्यार्थियों के ऊपर भी ध्यान रखा जाएगा और इससे वो उनका जो लेवल है वो औसत तक हो सके तो प्रतिभाशाली बच्चों तक भी पहुँच सकता है। ठीक है, नेक्स्ट उन्होंने प्रोवाइडिंग गाइडेंस की बात की, निर्देशन प्रदान करना। अब सफल निर्देशन एक टीचर के द्वारा मोटिवेशन के द्वारा उन्हें प्राप्त करवाया जा सकता है। हमें क्योंकि समय समय पर बच्चों को मोटिवेट करते रहना चाहिए, उनकी विभिन्नताओं को जानकर जानकर उनकी ये मोटिवेशन करते रहना चाहिए। यदि सभी विद्यार्थी समान होते हैं तो उनके निर्देशन की आवश्यकता भी आवश्यकता जो होती है वो समान नहीं होती है। ना ही पाठ्यक्रम की विविधता की आवश्यकता होती, ठीक है, ना ही उनको चुनाव की आती है। बस अध्यापक को ये चाहिए कि जो विद्यार्थी की विभिन्नता है वो मनोवैज्ञानिक उनकी रुचि, अभिरुचि, उनकी इच्छाओं और उपलब्धियों के अनुसार होनी चाहिए, यानी कि उनको हर तरह की गाइडेंस हर वक्त मिलती रहनी चाहिए। ठीक है, अब education is not to levelling process, शिक्षा का जो कार्य है सभी को समान स्तर पर लाना नहीं है। अध्यापक का जो उद्देश्य होता है सबको एक ही स्तर पर लाने का नहीं होना चाहिए, बल्कि उनका उद्देश्य यह होना चाहिए कि हर एक विद्यार्थी को जाने और उसी के अनुसार उसको शिक्षा प्रदान करें। उसकी जो जितनी लिबिलिटी है, जितना वो समझ सकता है, उसके अनुसार उससे कार्य करवाएँ। एक टीचर को गाइडेंस के द्वारा और उसके मेथड टीचिंग के द्वारा, एडजस्टमेंट प्रॉब्लम्स के द्वारा जो टीचर है वो इन सभी के द्वारा बच्चों के अंदर उनकी रुचियों के अनुसार, उनकी योग्यता के अनुसार उनको शिक्षा प्रदान करें। अंत में यही है कि जो आ, सभी को शिक्षा के जो समान अवसर मिलने चाहिए, ठीक है, सबके लिए समान शिक्षा हो, चाहे वो कैसा भी है, चाहे वो पढ़ने में अच्छा है चाहे बुरा है, हर बच्चे के लिए उत्तम शिक्षा होनी चाहिए। सभी व्यक्ति समान नहीं होते, लेकिन उनकी जो शिक्षा है वो समान होनी चाहिए। वो कैसे हो सकती है? वो एक टीचर के माध्यम से, ठीक है। असमान व्यक्तियों के साथ समान व्यवहार करें और इसके द्वारा ही उनके ऊपर ध्यान रखकर, उनकी विभिन्नताओं के ऊपर ध्यान रखकर उनको शिक्षा प्रदान करनी चाहिए। ठीक है बेटा, ये तो ये तो थे आपका आज का टॉपिक संज्ञान में व्यक्तिगत तथा सामाजिक संस्कृत विभिन्नताएँ। ठीक है, इसमें बेटा उन्होंने नेचर और इंडिविजुअल डिफरेंसेस की हमने बात की, स्कोप्स की बात की, social influence of cognitive development की बात की, फिर हमने इंडिविजुअल डिफरेंसेस की बात की कि जो अगर individual difference upon the work of teacher, अगर टीचर के पास ये कार्य आए तो वो किस तरह इंडिविजुअल डिफरेंसेस जो इसमें होगा वो औसत वाला होगा, प्रतिभाशाली बच्चों के द्वारा होगा और वीक स्टूडेंट्स के द्वारा, कैसे वो टीचर बच्चों को एजुकेशन प्रदान कर सकती है। I hope आप लोगों को समझ आया हो। Thank you, have a nice day बेटा।